मेरी शादी की पहली रात मैं घूंघट ओढ़े बैठी थी। मेरे पति जैसे ही मेरे करीब आए तो वो गुस्से से खड़े हो गए और कहने लगे, तुम्हारे शरीर से इतनी गंदी बदबू आ रही है, और उन्होंने मुझे धक्के मारकर कमरे से बाहर निकाल दिया। मेरी सास मुझे अपने कमरे में ले गई। उसके बाद जो उन्होंने मेरे साथ किया, मेरे पैरों तले से ज़मीन ही निकल गई, क्योंकि मेरी सास ने जो मेरे साथ। मेरा नाम रोली है, मैं दिल्ली एक कॉलेज में पढ़ती हूँ। मैं जैसे ही अपने घर पहुँची तो मैंने देखा मेरे घर पर एक औरत और उसका बेटा बैठे हुए थे। मेरे पापा बोले, बेटा इनके पैर छुओ, ये तुम्हारी होने वाली सास है। मैं अपने पापा का मुंह देखती रह गई और मेरी माँ के चेहरे पर भी एक अजीब सी शिकायत थी। मेरे पापा बोले, रोली बेटा, मैंने तुम्हारी शादी तय कर दी है, आज से ठीक पंद्रह दिन बाद तुम्हारी शादी है। उस औरत को मैं पसंद आ गई तो उन्होंने मुझे चुन्नी उड़ाकर मेरे गोद में नारियल और कुछ फल डालकर मेरा रोका कर गई। उस औरत के जाने के बाद मेरी माँ गुस्से से बोली कि अपने बिना मेरे और मेरी बेटी की मर्जी जाने से ये रिश्ता कैसे कर दिया। पापा मेरी माँ से बोली, रोली मेरी भी बेटी है और मैं उसका अच्छा बुरा जानता हूँ, तो मुझे तुमसे पूछने की ज़रूरत नहीं है। तभी मैं बोली, पापा मुझे अभी शादी नहीं करनी है, अभी मुझे अपनी पढ़ाई पूरी करनी है, मैं कुछ बनना चाहती हूँ। पापा आप तो हमेशा मेरी खुशी का ख्याल रखते हैं, बिना मुझसे पूछे आप मेरे लिए कुछ भी नहीं करते, तो आपने आज मेरी मर्जी जाने बिना कैसे मेरी शादी तय कर दी। मैं वहाँ से रोते हुए अपने कमरे में आ गई। थोड़ी देर बाद पापा मेरे कमरे में आए और बोले, रोली बेटा मेरी मजबूरी है, तभी मैं तुम्हारी शादी कर रहा हूँ। मेरे पापा मेरे सर पर हाथ रखकर कमरे से बाहर चले गए। मेरी माँ बोली, अब तुम ही इस रिश्ते से मना करो रोली बेटा, तुम्हारे पापा मेरी बात तो सुनने से रहे। मैंने अपनी माँ से कहा, माँ पापा की कोई मजबूरी है जो मैं नहीं जानती, लेकिन मैंने शादी के लिए हाँ कर दी। ठीक पंद्रह दिन बाद मेरी शादी हो गई और मैं मायके से विदा होकर ससुराल की तरफ आ गई। आधे रास्ते से जैसे ही गाड़ी गांव की तरफ मुड़ी तो मैं हैरान हो गई, क्योंकि मैं तो शहर में पली बड़ी थी और मेरे पापा बहुत अच्छे से जानते थे कि मुझे गांव पसंद नहीं, फिर भी मेरे गांव में शादी क्यों कर दी। मुझे अपने पापा पर बहुत गुस्सा आ रहा था कि उन्होंने मुझे एक बोझ समझकर मेरी शादी एक गांव में कर दी। कुछ देर बाद गाड़ी एक घर के बाहर रुकी और मेरी सास ने मुझे गृह प्रवेश करने के लिए बोला। उन्होंने मुझसे ढेर सारी रस्में करवाई। मुझे इस बात की खुशी थी कि घर ठीक ठाक था। रस्में पूरी होने के बाद कुछ लड़कियां मुझे मेरे कमरे में लेकर गई और मुझे बेड पर बैठा दिया। मैं थकी हारी बेड पर घूंघट ओढ़े बैठी थी कि तभी मुझे किसी के आने की आहट हुई। मुझे लगा मेरे पति नवीन होंगे।
लेकिन जैसे ही उन्होंने मेरा घूंघट ऊपर उठाया तो वे मेरी सास थी। मेरी सास बोली, उठो बहू, तुम मेरे साथ आओ। मुझे लगा अभी कोई नई रस्म करनी है। मैं उनके पीछे पीछे चली गई। मेरी सास मुझे घर के पीछे वाली गौशाला में ले गई और मुझे गाय का गोबर निकलवा कर मुझसे पूरे आंगन को लीपने को कहा। मुझे बहुत गुस्सा आ गया। मैंने आज तक ऐसे कोई काम नहीं किया था। मैं शहर में पली बड़ी। मैंने अपनी सास को मना कर दिया तो मेरी सास बोली, बहू मुझे ना नुकर करने वाली बहू बिल्कुल भी पसंद नहीं है। मेरा बेटा भी बचपन से यही काम करता आया है। मैं चाहती हूँ कि तुम भी ये काम करो, तभी तुम मेरी पसंद की बहू कहलाओगी। मेरा इस घर में पहला दिन था तो मैं बात को ज़्यादा नहीं बढ़ाना चाहती थी। मैंने गोबर निकालकर आंगन को लीप दिया और मन ही मन सोचने लगी कि इसकी शिकायत मैं अपने पति से करूँगी। शादी की पहली ही रात तुम्हारी माँ ने मुझसे गोबर निकलवाया और आंगन भी लिपवाया। आंगन लिपने के बाद मेरी सास ने मुझे वापस मेरे कमरे में भेज दिया। कुछ देर बाद मेरे पति नवीन कमरे में आए। आने के बाद उन्होंने मेरा घूंघट उठाया और जैसे ही मेरे करीब आए तो गुस्से से खड़े हो गए। मुझसे बोले, तुम्हारे शरीर से कितनी गंदी बदबू आ रही है, तुमको इतनी भी तमीज़ नहीं कि शादी की पहली रात अपने पति के पास साफ सुथरा रहकर जाना चाहिए। मैं नवीन से कुछ कह पाती उससे पहले ही उन्होंने मेरा हाथ पकड़कर मुझे कमरे से बाहर निकाल दिया। मैं बाहर बहुत देर तक रोती रही, लेकिन नवीन ने दरवाज़ा नहीं खोला। फिर मेरी सास मेरे पास आई और बोली, क्या बात है बहू, क्यों रो रही हो? मैं रोते हुए बोली, माँ जी उन्होंने मुझे कमरे से बाहर निकाल दिया। मेरी सास बोली, मेरा बेटा तो बचपन से यही काम करता है, तो आज उसे इतनी परेशानी क्यों हुई? मेरा बेटा शहर की लड़की से शादी नहीं करना चाहता था, इसलिए मैंने तुमसे गोबर निकलवा कर आंगन लीपने को कहा था, ताकि मेरे बेटे को ये लगे कि तुम गांव के सारे काम कर सकती हो और वो तुम्हें अपना ले। मेरी सास मुझे अपने कमरे में ले गई और बोली, बहू तुम आज यहीं सो जाओ और मैं तुम्हें जो कहती हूँ कल सुबह से वही करना, फिर देखना कि नवीन तुम्हें कैसे खुशी खुशी अपनाता है। सुबह हुई तो मेरी सास ने मुझे एक लाल रंग की साड़ी दी और कहा कि बहू तुम ये लाल रंग की साड़ी पहनकर तैयार हो जाओ और अगर नवीन तुम्हें अपने पास बुलाए तो मत जाना, तुम उसके नखरे दिखाना जिससे कि वो तुम्हारे पास आना चाह चाहे। जैसा मेरी सास ने कहा मैंने वैसा ही किया। मैं नहा धोकर तैयार हो गई और जैसे ही नवीन ने मुझे देखा तो वो मुस्कुरा दिए। मैं उनकी तरफ ना देखने का बहाना करके दूसरी तरफ काम में लग गई। कुछ देर बाद नवीन ने मुझे आवाज़ दी, रोली जरा कमरे में आना। मैं उनसे कहने लगी, कल रात ही तो आपने मुझे इस कमरे से बाहर निकाला है, तो अब मुझे क्यों बुला रहे हैं? मैं कमरे में नहीं गई और घर के दूसरे कामों में लग गई। लेकिन जैसे ही शाम हुई मेरी सास ने मुझसे फिर गोबर निकलवाया और आंगन लीपने को बोला। मैं उन्हें मना नहीं कर पाई, मैंने आंगन लीप दिया। मेरी सास ने मुझे फिर मेरे कमरे में भेज दिया।
आज भी वही हुआ। जैसे ही नवीन कमरे में आए और बोले, आज भी तुम्हारे शरीर से बदबू आ रही है और आज फिर तुम मुझे कमरे से बाहर निकाल दिया। आज भी मेरी सास मुझे अपने साथ अपने कमरे में ले गई और बोला, तुम यहीं सो जाओ, अब तो रोज़ का यही हो गया। मेरे पति मुझे कमरे से निकाल देते, मैं सास के कमरे में सो जाती। लेकिन मैं इस सबसे बहुत परेशान हो चुकी थी। बस मुझे इस बात की तसल्ली थी कि मेरी सास मेरे लिए अच्छा सोचती थी और मुझे अपने कमरे में सोने को देती थी। एक दिन मैं सुबह सोकर ही उठी थी कि मैंने देखा मेरी सास के पास एक लड़का बेटा बैठा हुआ है। मैं हैरानी से उसको देखने लगी। मुझे हैरानी से देखते हुए देखकर मेरी सास बोली, रोली ये तुम्हारा देवर है, ये शहर में नौकरी करता है और वहीं रहता है। तभी मैं बोली, माँ जी अगर ये मेरे देवर है तो हमारी शादी में क्यों नहीं आए और आज तक आपने मुझे इनके बारे में कुछ नहीं बताया। मेरी सास बोली, बहू शादी इतनी जल्दबाजी में हुई कि आ नहीं पाया, तुम दोनों बातें करो जब तक मैं बाहर का काम कर लेती हूँ। मेरा देवर मुझे देखकर बोला, भाभी आप कुछ परेशान सी लग रही हैं, आप मुझे बताइए क्या परेशानी है और हाँ आप यहाँ माँ के कमरे में क्यों सो रही हैं। मैंने रोते हुए अपने देवर को सारी बात बता दी कि कैसे माँ जी ने मुझसे गोबर निकलवाया और आंगन लीपने को बोला। मैंने लीप दिया और मेरे पति ने मुझे बदबू आने के कारण कमरे से बाहर निकाल दिया। भाभी आप ये क्या बात बोल रही है, हमारे घर में तो ये काम शुरू से ही नौकर करते हैं। आप एक काम करो, आज आप गोबर निकालने मत जाना, आप मुझे कोई अपनी एक साड़ी दे दो, मैं शाम का गोबर निकालने जाऊंगा और आप अपने कमरे में ही रहना। शाम को मैंने अपने देवर को एक साड़ी निकाल कर दे दी और वो साड़ी पहनने के बाद बाहर को चले गए। मेरी सास को लगा कि मैं गोबर निकालने चली गई, लेकिन मैं अपने कमरे में ही छिपकर बैठी थी। कुछ देर बाद मेरे पति नवीन कमरे में आए और मुस्कुराते हुए बोले, आज तुम्हें कैसे हमारे लिए टाइम मिल गया, आज तो चमत्कार हो गया। रोली तुम्हारी शरीर से बदबू भी नहीं आ रही है और आज तुम बहुत खूबसूरत लग रही हो। मैंने अपने पति से कहा कि आप भी तो गोबर निकालते थे, तो अगर मेरे से बदबू आती है तो आपको इतनी परेशानी क्यों होती है। नवीन बोले, ये क्या बोल रही हो रोली, मैं शुरू से ही शहर में रहा हूँ और मैं गांव की लड़की से कभी भी शादी नहीं करना चाहता था। मैं तो शुरू से ही शहर की पढ़ी लिखी लड़की से शादी करना चाहता था और उसको अपने साथ शहर में ही रखना चाहता था। मैंने हैरानी से बोला, ये आप क्या बोल रहे हैं, वो तो माँ जी ने कहा था कि आप शहर की लड़की से शादी नहीं करना चाहते, आप तो गांव की लड़की से शादी करना चाहते थे।
आप बचपन से गोबर निकालने का काम करते हैं। नवीन बोले, नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है। माँ कहाँ है? मैं अभी माँ से बात करता हूँ। मेरे पति अपनी माँ को ढूंढते हुए बाहर आ गए तो हमने सुना कि मेरी सास मेरे देवर को पीछे की तरफ गौशाला में डांट रही है, तू यहाँ क्या कर रहा है? मेरे पति मेरे देवर को मेरी साड़ी में देखकर हैरान हो गए और दूर खड़े होकर मेरी सास की बातें सुनने लगे। माँ जी मेरे देवर से कह रही थी, तू यहाँ गोबर निकालने क्यों आया है? वो कहाँ है? आज मैंने उससे गोबर निकालने को कहा था ताकि मेरा बेटा इस लड़की को नापसंद करके तलाक दे दे और मेरा बदला पूरा हो जाए। उस लड़की के बाप ने मुझे जो धोखा दिया था, मैं उसका बदला उसकी बेटी से लेना चाहती हूँ। मैं और रोली के पापा अमित एक ही कॉलेज में पढ़ते थे। हम दोनों को प्यार हो गया, लेकिन अमित के परिवार वाले हमारी शादी के लिए नहीं माने। अमित की शादी कहीं और कर दी, जिसका सदमा मुझे बहुत गहरा लगा था। फिर मेरी शादी तुम्हारे पापा से हो गई। मैं किसी काम से शहर गई थी, मुझे वहाँ अमित दिखाई दिया। उसको देखते ही मेरे अंदर का खून खौल उठा और मैं उसके सामने जाकर खड़ी हो गई। अमित मुझे देखते ही पहचान गया। अमित मुझे देखते ही बोला, कैसी हो तुम रेखा? तुम मुझे माफ़ कर दो, मैंने तुम्हारे साथ शादी न करके बहुत बड़ा अन्याय किया। मुझे अपने किए पर बहुत अफसोस है, पर अब मैं क्या कर सकता हूँ। मुझे फेफड़ों की टी बी है और मैं बहुत जल्दी मरने वाला हूँ। उसकी बात सुनकर मैंने बोला, तुम अपनी बेटी रोली का हाथ मेरे बेटे नवीन के लिए दे दो। मैं उसे तुम्हारा प्यार समझकर अपने घर में बड़े लाड़ प्यार से रखूँगी। लेकिन असल में मैं तो अमित का बदला उसकी बेटी रोली से लेना चाहती थी। मैं रोली की शादी अपने बेटे से करवाकर अब उसका तलवा तलाक करवा दूंगी, जिससे मेरा बदला पूरा हो जाएगा और वो अपने बेटी के गम में तड़प कर मर मर जाएगा। अब मुझे समझ आया कि मेरे पापा मेरी शादी जल्दी क्यों करना चाहते थे। मुझे अपने पापा की बीमारी के बारे में सुनकर बहुत रोना आया। मेरे पति गुस्से से बोले, बस करो माँ, अगर मैं इस गलती अगर इस गलती में रोली के पापा की थी तो मेरा और रोली का क्या कसूर है? आप हम दोनों से बदला क्यों ले रही हो? आपने तो रोली को छोड़ो, अपने सगे बेटे की भी ज़िंदगी ख़राब करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। वो तो मेरे भाई ने आपको पोल खोल दी, नहीं तो मैं और रोली कभी भी एक नहीं हो पाते। मैं रोली को लेकर शहर जा रहा हूँ। रोली तुम अपना सामान पैक कर लो, अब हम यहाँ नहीं रुकेंगे। मेरी सास मेरे पति को रोकती रही, लेकिन नवीन ने उनकी एक न सुनी और मुझे लेकर शहर आ गई। मेरी सास के पास अब पछतावे के अलावा कुछ नहीं था। शहर आकर मैंने अपने पापा से फ़ोन पर बात की और उनसे माफ़ी मांगी कि मैंने उनके लिए कितना गलत समझा था। असल में तो उन्होंने मेरी शादी इसलिए कर दी कि उनके पास समय नहीं था। मेरे पापा बोले, रोली बेटा, मेरा इलाज हो गया है, अब मैं ठीक हूँ, मैं जल्द ही तुमसे मिलने आऊँगा।
मेरी सास रोज़ फ़ोन करके अपनी गलतियों की माफ़ी मांगती, लेकिन मेरे पति उनकी एक न सुनते। मुझे अपनी सास पर दया आती थी। फिर एक दिन मैंने दोनों भाइयों से बात की। मैंने और मेरे पति ने मेरी सास को माफ़ कर दिया और अपनी सास को मैंने शहर में रहने के लिए बुला लिया। अब हम चारों खुशी से रहते हैं। तो दोस्तों, आज की कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना।